ठीक है बच्चों, अब आ जाओ मिसलेनियस एग्जांपल्स में। एग्जांपल नंबर ट्वेल्व देखते हैं। Find the conjugate of three minus two iota, two plus three iota upon one plus two iota, two minus iota. इसका हमें कंजुगेट निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले हमने क्या किया कि इस कॉम्प्लेक्स नंबर को z लिया, थ्री माइनस टू आयोटा क्या है, two plus three iota upon one plus two iota into two minus iota. अब देखो, पहला तो तुम क्या कर सकते हो कि इस कॉम्प्लेक्स नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में रखो, ठीक है, ए प्लस आयोटा बी के फॉर्म में रखो, उसके बाद कंजुगेट ले लो। एक तो ये हो सकता है। दूसरा क्या है कि तुम डायरेक्ट कंजुगेट ले लो। मैं दोनों करके दिखा देता हूं। जैसे कि हमें इस कॉम्प्लेक्स नंबर का कंजुगेट चाहिए, तो मैंने क्या किया, दोनों साइड कंजुगेट ले लिया। तो इधर लिखा हमने z कंजुगेट, ये क्या हो जाएगा थ्री माइनस टू आयोटा, और ये क्या होगा two plus three iota upon one plus two iota और टू माइनस आयोटा। ये लिखा हुआ है कॉम्प्लेक्स नंबर, इसका मैंने होल कंजुगेट ले लिया। अगर ये complex number left hand side का कॉम्प्लेक्स नंबर और राइट हैंड साइड का कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल है तो दोनों का कंजुगेट इक्वल होगा, ठीक है। तो हमने कंजुगेट ले लिया। उसके बाद फिर हमने कंजुगेट की प्रॉपर्टी यूज की। कौन सी प्रॉपर्टी यूज की अभी बता रहा हूं। इसको मैं लिख सकता हूं three minus two iota upon two plus three iota upon, इसका कंजुगेट ले लिया, और फिर लिख सकता हूं वन प्लस टू आयोटा और टू माइनस आयोटा, इसका पूरे का कंजुगेट ले लिया। इसमें कौन सी प्रॉपर्टी मैंने यूज की, मैंने यूज की property z one upon z two का whole conjugate is equals to z one conjugate upon z two conjugate. ये वाली प्रॉपर्टी मैंने इसमें यूज कर ली, ठीक है। इसके बाद ये वाली हमने प्रॉपर्टी यूज कर ली। जैसे ये लिखा है ना, ये कॉम्प्लेक्स नंबर जो न्यूमरेटर में लिखा है इसको मैंने z1 मान लिया, जो डिनोमिनेटर में कॉम्प्लेक्स नंबर लिखा उसे मैंने क्या मान लिया z2, ठीक है। तो ये क्या लिखा है z1 अपॉन z2 का होल कंजुगेट, तो इसको मैंने अलग अलग कंजुगेट कर लिया। मतलब z1 कंजुगेट, ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है न्यूमरेटर में यहाँ से यहाँ तक three minus two iota into two plus three iota, ये z1 कॉम्प्लेक्स नंबर मान लिया, और one plus two iota into two minus iota, इसको z2 कॉम्प्लेक्स नंबर मान लिया। तो ये क्या लिखा है z1 अपॉन z2 का होल कॉन्जुगेट, तो इसको मैंने क्या कर लिया z1 conjugate upon z2 conjugate. ये प्रॉपर्टी है कॉन्जुगेट की जो ऑलरेडी मैंने बता रखा है, इसको मैंने यूज कर लिया। उसके बाद फिर मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैंने अलग अलग कर लिया। इसको मैंने लिखा three minus two iota conjugate into two plus three iota conjugate, ऐसे लिख लिया, अपॉन One plus two iota conjugate into two minus iota conjugate, ऐसे लिख लिया। अब इसमें कौन सी प्रॉपर्टी मैंने यूज की, इसमें एक प्रॉपर्टी था ना हमारे पास प्रोडक्ट में, z one into Z two का whole conjugate is equals to z one conjugate into z two conjugate, ये प्रॉपर्टी यूज कर ली, ठीक है। उसके बाद हमें क्या मिल गया, z कंजुगेट। इसका आप कंजुगेट ले लेते हैं थ्री माइनस टू आयोटा का, तो थ्री माइनस टू आयोटा का कंजुगेट क्या होगा, थ्री प्लस टू आयोटा। क्या करेंगे, इमेजिनरी साइन, इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज कर देंगे। इसमें इमेजिनरी पार्ट क्या, माइनस टू, तो उसको प्लस टू कर लिया। टू प्लस थ्री आयोटा का कंजुगेट क्या होगा, टू माइनस थ्री आयोटा, ठीक है, upon one plus two iota का कंजुगेट क्या होगा, वन माइनस टू आयोटा, और ये क्या है, टू माइनस आयोटा का कंजुगेट क्या होगा, टू प्लस आयोटा, ठीक है। अब हमें करना क्या है कि इस कॉम्प्लेक्स नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में रखना है, ऐसे नहीं छोड़ सकते। मैंने हमेशा बताया कि किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को जब हम फाइनल आंसर लिखते हैं ना तो उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में रखते हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, A plus iota B, A plus iota B के फॉर्मेट में रखना है। डिनोमिनेटर से हमें कॉम्प्लेक्स नंबर हटाना है। अब उसके लिए क्या करेंगे, कुछ भी नहीं, न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करो, डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करो। तो न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कैसे करोगे, थ्री इंटू टू। एक तो मल्टीप्लीकेशन का मैंने तुम लोगों को फॉर्मूला बता रखा है, फॉर्मूला से तुम क्या कर सकते हो कि डायरेक्ट जाके मल्टीप्लाई कर सकते हो। कौन सा फॉर्मूला बताया है वो अभी बता रहा हूँ एक बार। एक फॉर्मूला मैंने बता रखा है कि अगर हमारे पास z1 कॉम्प्लेक्स नंबर है a one plus iota b one और z2 हमारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर है a two plus iota b two, तो एक फॉर्मूला बता रखा है ना, z1 one into Z two क्या हो जाएगा हमारे पास, a one plus iota b one और ये हो जाएगा a two plus iota b two. तो फॉर्मूला में क्या बोला है कि रियल को रियल से मल्टीप्लाई करो तो ए वन ए टू, ठीक है, फिर आ जाएगा बीच में माइनस, फिर इमेजिनरी को इमेजिनरी से मल्टीप्लाई करो तो बी वन बी टू, फिर क्या होगा प्लस आयोटा। अब यहाँ का रियल यहाँ का इमेजिनरी क्या होगा, ए वन बी टू, बीच में प्लस, यहाँ का इमेजिनरी यहाँ का रियल, तो क्या हो जाएगा ए टू बी वन। ये तो डायरेक्ट मल्टीप्लीकेशन बताया, ठीक है। दूसरा क्या है कि सिंपल मल्टीप्लाई कर लो, Z one into Z two करना है ना, तो इसको तुम क्या करो A one A two, Z one into Z two करना है, तो क्या करेंगे हम सीधे A one A two, A one A two A one लिखो या ए वन ए टू लिखो। फिर क्या लिखोगे, ए वन को आयोटा बी टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा A one iota B two, फिर आयोटा बी वन को ए टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा iota B one A two, फिर आयोटा बी वन को फिर आयोटा बी टू से मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा iota square B one B two, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये ए वन ए टू और यहां से आयोटा स्क्वायर माइनस वन, तो इसको यहां पे मैंने रख लिया बी वन बी टू, ठीक है। इससे और इससे मैंने आयोटा कॉमन ले लिया, तो आयोटा कॉमन लेंगे तो क्या होगा A one B two plus A two B one, सेम आ जाएगा रिजल्ट। ठीक है, कैसे भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करूंगा तो रियल को रियल से मल्टीप्लाई करूंगा, थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया, उसके बाद माइनस लगा दिया खुद से, फिर इमेजिनरी को इमेजिनरी से मल्टीप्लाई करूंगा। इमेजिनरी क्या है यहाँ का टू, और यहाँ का इमेजिनरी क्या है थ्री, माइनस थ्री, तो टू इंटू माइनस थ्री क्या होगा माइनस सिक्स, एक यहाँ माइनस है तो प्लस सिक्स हो जाएगा। ठीक है, प्लस आयोटा लगाया, फिर इमेजिनरी यहाँ से रियल लिया, यहाँ से इमेजिनरी लिया, तो यहाँ का रियल क्या है थ्री, यहाँ का इमेजिनरी क्या है माइनस थ्री, तो three into minus three minus nine, plus लगाया, फिर यहाँ से इमेजिनरी लिया, यहाँ से रियल लिया, तो यहाँ का इमेजिनरी क्या है टू, यहाँ का रियल क्या है टू, तो टू टू ज़ा फोर, ऐसे हो गया अपॉन। अब फिर यहाँ का रियल डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले रियल को रियल से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन इंटू टू टू, फिर माइनस इमेजिनरी को इमेजिनरी से मल्टीप्लाई करेंगे, इसका इमेजिनरी पार्ट क्या है माइनस टू, यहाँ का इमेजिनरी पार्ट क्या है वन, तो माइनस टू इंटू वन क्या हो जाएगा माइनस टू, तो ये प्लस टू हो जाएगा, प्लस आयोटा लिया, यहाँ से रियल लिया, यहाँ से इमेजिनरी लिया, तो one into one one plus यहाँ से इमेजिनरी और यहाँ से रियल, तो क्या होगा minus two into two minus four, तो प्लस ये क्या हो जाएगा माइनस फोर, ऐसे ले लिया। तो ये हमें क्या मिल गया सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व, और ये minus nine plus four minus five iota. ठीक है, इसमें क्या होगा फोर, और ये one minus four is minus three, तो माइनस थ्री आयोटा। अभी भी ये हमारे स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्म में रखने के लिए क्या करना होगा हमें कि इसके डिनोमिनेटर से आयोटा हटाना होगा। तो डिनोमिनेटर से आयोटा कैसे हटाओगे, रैशनलाइज करके। ठीक है, तो ये क्या हो गया twelve minus five iota upon four minus three iota into हमने क्या कर दिया four plus three iota upon four plus three iota, ऐसे कर दिया। अब यहाँ पे क्या हो गया, फिर न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करो, क्या होगा ट्वेल्व फोर ज़ा फोर टू ज़ा एट, फोर फोर्टी एट। ठीक है, और ये रियल को रियल से मल्टीप्लाई किया, माइनस किया, फिर इमेजिनरी को इमेजिनरी से मल्टीप्लाई करो, यहाँ का इमेजिनरी क्या है माइनस फाइव, यहाँ का इमेजिनरी क्या है थ्री, तो minus five into three minus fifteen, तो प्लस फिफ्टीन हो गया। ठीक है, प्लस आयोटा, पहले से रियल उठाओ, बाद के यहाँ का इमेजिनरी उठाओ, तो ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, बीच में प्लस, यहाँ से इमेजिनरी यहाँ से रियल, तो यहाँ का इमेजिनरी क्या माइनस फाइव, यहाँ का रियल क्या फोर, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी होगा तो माइनस ट्वेंटी। ठीक है, अब उसके बाद क्या है कि डिनोमिनेटर में देखो ये फॉर्मूला बन गया a minus b a plus b, a minus b a plus b का फॉर्मूला क्या होता है a square minus b square, यही होता है ना, जहां ए का काम क्या कर रहा है फोर और बी का काम क्या कर रहा है थ्री आयोटा, तो ए स्क्वायर तो four square minus b square, तो थ्री आयोटा का होल स्क्वायर। अब ये इसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं, eight plus five three one sixty three, और ये क्या हो जाएगा प्लस थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी क्या हो जाएगा, सिक्सटीन आयोटा अपॉन क्या होगा, sixteen minus nine iota square. तो z कंजुगेट क्या हो गया हमारा, sixty three plus sixteen iota upon sixteen iota square क्या होता है, माइनस वन प्लस नाइन हो गया। तो क्या हो गया ये sixty three plus sixteen iota upon twenty five. अभी भी ये ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में नहीं है। अब इसको हम लोग ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में डालने के लिए लिखेंगे sixty three upon sixty five plus iota और यहाँ क्या होगा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। अब ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर आया है ना, अब ये ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में, ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में, जिसमें ए का काम क्या कर रहा है, a is equals to sixty three upon sixty five and b is equals to sixteen upon twenty five. ठीक है, तो अभी हमारा ये डायरेक्ट कंजुगेट आ गया। ठीक है, तो ये हो गया हमारा डायरेक्ट कंजुगेट। कंजुगेट तो यहीं पे निकल गया था हमें, ये इसी स्टेप में कंजुगेट निकल गया था, बट हम मैंने क्या बोला कि हमेशा आंसर क्या करते हैं, ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में रखते हैं। ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पे हमारा आंसर आ गया। उसके बाद हमने क्या किया, रैशनलाइज करके ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में रखा। एक तो ये रास्ता है जिसमें हमने क्या किया, एक तो प्रॉपर्टी ये यूज किया कंजुगेट का, एक प्रॉपर्टी ये यूज किया, ये दो प्रॉपर्टी यूज की हमने, एक ये प्रॉपर्टी यूज किया हमने और दूसरा प्रॉपर्टी हमने ये यूज किया। ठीक है, दूसरा क्या, अगर तुम प्रॉपर्टी यूज नहीं करना चाहते हो तो क्या कर सकते हो, इसको मान लो मेथड वन। अगर तुम प्रॉपर्टी यूज नहीं करना चाहते हो तो फिर तुम क्या कर सकते हो, सिंपली मल्टीप्लाई करो पहले। जैसे देखो हमारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर क्या गिवन है, इसमें कॉम्प्लेक्स नंबर क्या गिवन है, three minus two iota upon ये into two plus three iota upon one plus two iota into two minus iota. इसका हमें कंजुगेट निकालना है। तो पहले, पहले क्या करो कि इस कॉम्प्लेक्स नंबर को तुम स्टैंडर्ड फॉर्म में रखो। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में रखने के लिए क्या करेंगे, पहले न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करेंगे। तो फिर क्या होगा, रियल को रियल से मल्टीप्लाई किया तो थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस इमेजिनरी को इमेजिनरी से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ का इमेजिनरी क्या है माइनस टू, यहाँ का इमेजिनरी क्या है थ्री, तो माइनस सिक्स, तो ये हो गया प्लस सिक्स प्लस आयोटा। फिर यहाँ से रियल, यहाँ से इमेजिनरी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, यहाँ से इमेजिनरी, यहाँ से रियल, तो minus two into two minus four, तो ये हो गया माइनस फोर।
अपॉन, ठीक है, यहाँ का दोनों के रियल को मल्टीप्लाई करेंगे तो one into two two minus, ये यहाँ से इमेजिनरी को मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ का इमेजिनरी क्या टू, यहाँ का इमेजिनरी क्या माइनस वन, तो माइनस टू, तो ये हो गया प्लस टू प्लस आयोटा, ठीक है। उसके बाद real imaginary one into minus one minus one, उसके बाद आता है बीच में प्लस, यहाँ से इमेजिनरी रियल तो टू इंटू टू फोर, तो ये क्या हो गया twelve plus nine plus minus four five iota upon ये क्या हो गया four, four minus one plus three iota, ठीक है। अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, अब इसको हमने रखा twelve plus five iota upon four plus three iota. Denominator से आयोटा हटाना है तो क्या करेंगे, रैशनलाइज करेंगे, फोर माइनस थ्री आयोटा और ये क्या होगा फोर माइनस थ्री आयोटा, तो क्या हो गया। अब इसको फिर मल्टीप्लाई करो न्यूमरेटर को तो क्या होगा ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, रियल को रियल से मल्टीप्लाई किया माइनस दिया, इमेजिनरी को इमेजिनरी से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फिफ्टीन, तो ये हो गया प्लस फिफ्टीन, ये हो गया प्लस आयोटा, यहाँ से रियल यहाँ से इमेजिनरी, तो ट्वेल्व थ्री ज़ा माइनस थर्टी सिक्स ऐसे हो गया, और यहाँ से इमेजिनरी यहाँ से रियल, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो प्लस ट्वेंटी, ठीक है, अपॉन, अब ये तो देख लो A plus B A minus B के फॉर्म में है, तो क्या होगा A square minus B square, तो ये हो गया four square minus three iota का होल स्क्वायर, तो ये क्या हो गया sixty three minus thirty six minus thirty six plus twenty minus sixteen iota, ठीक है, अपॉन क्या हो गया sixteen minus nine iota square. Iota square की वैल्यू क्या होती है माइनस वन डालेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, जेड क्या हमें मिला sixty three minus sixteen iota upon twenty five. इसको हमने क्या लिख लिया sixty three upon twenty five minus sixteen upon twenty five iota. अभी तक हमने कंजुगेट नहीं निकाला, अभी तक हमने क्या किया है सिर्फ कॉम्प्लेक्स नंबर को सिंप्लीफाई किया। अब फाइनल कंजुगेट निकालेंगे। ये किस फॉर्म में आ गया, ये हमारा आ गया ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में, ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में, जहां ए क्या है हमारा, ए है sixty three upon six twenty five and B क्या है हमारा, बी है हमारा minus sixteen upon twenty five. अब ये आ गया ए प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में। अब इसका हम लोग क्या करेंगे, कंजुगेट निकालेंगे। तो कंजुगेट निकालने के लिए क्या करेंगे, इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज कर देंगे। यहाँ इमेजिनरी पार्ट क्या minus sixteen upon twenty five, इसका साइन चेंज करेंगे, माइनस है तो प्लस कर देंगे, तो क्या हो जाएगा sixty three upon twenty five plus sixteen upon twenty five iota, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया, देख लो सेम यही आंसर आया था, ठीक है बच्चों। ये हो गया हमारा एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व। अब आते हैं एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में।
ठीक है बच्चों, अब आ जाओ एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में। एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में क्या है, find the modulus and argument of the complex number. ये दो कॉम्प्लेक्स नंबर दे रखे हैं, इसका हमें क्या चाहिए, मॉड चाहिए, आर्गुमेंट चाहिए। तो मॉडुलस और आर्गुमेंट, आर्गुमेंट निकालने के मैंने दो मेथड बताए, ठीक है। एक तो एनसीईआरटी वाला मेथड जिसको मैंने हर एक क्वेश्चन के साथ सॉल्व किया है, और एक दूसरा मेथड मैंने क्या बताया कि जिससे तुम डायरेक्ट आर्गुमेंट निकाल सकते हो बिना कोई दिमाग खर्च किए हुए, ठीक है। सिंपल स्टेप फॉलो करो, आर्गुमेंट निकल जाएगा। फिर मैंने इस दोनों क्वेश्चंस को दोनों मेथड से सॉल्व कर रहा हूँ, मॉड और आर्गुमेंट निकालना है, ठीक है। तो पहले आते हैं फर्स्ट पार्ट में। फर्स्ट पार्ट में क्या दे रखा है हमारे पास, one plus iota, one plus iota upon one minus iota. सबसे पहला हमारा काम क्या है कि जब भी कॉम्प्लेक्स नंबर हमें दिखे नॉन स्टैंडर्ड फॉर्म में, मतलब कि डिनोमिनेटर में आयोटा दिखे, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले आयोटा हटाते हैं। आयोटा कैसे हटेगा, रैशनलाइज करके। हमने z क्या मान लिया, one plus iota upon one minus iota, मान लेते हैं इसको मेथड वन। मेथड वन वगैरह नहीं है, बट एक ही चीज़ है, बट घुमा घुमा के अलग तरीके से बोला जा रहा है, एक ही चीज़। One plus iota upon one minus iota मान लिया, इसको हमने रैशनलाइज कर लिया, one plus iota one minus iota into one plus iota upon one plus iota, rationalise कर लिया। तो न्यूमरेटर में क्या बन गया, वन प्लस आयोटा का होल स्क्वायर, और ये क्या बन गया, वन स्क्वायर माइनस आयोटा का होल स्क्वायर। ये तो a plus b a minus b बन गया, और ये फॉर्मूला क्या लग जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जहां पे ए का काम क्या कर रहा है वन और बी का काम क्या कर रहा है आयोटा, तो ए स्क्वायर तो वन, टू ए बी तो two iota plus b square तो आयोटा स्क्वायर अपॉन यहाँ पे वन का स्क्वायर वन, आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, तो ये प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन, और ये प्लस वन कैंसिल होके क्या हो गया, two iota upon iota, sorry upon two, तो ये तो आयोटा मिल गया, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ये तो क्वेश्चन हमने ऑलरेडी कर रखा है, इस क्वेश्चन को हमने ऑलरेडी कर रखा है एक्सरसाइज 5.2 क्वेश्चन नंबर 8, इसमें सॉल्व कर रखा है। अब देखो इस कॉम्प्लेक्स नंबर का अगर चलो z हमें क्या मिल गया आयोटा, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, zero plus one into iota. अगर मैं बोलूं कि रियल ऑफ z क्या है तो वो है zero, and imaginary of z क्या है, इमेजिनरी ऑफ z है वन। ये कॉम्प्लेक्स नंबर किसी क्वाड्रेंट में लाई नहीं करेगा, ये complex number positive imaginary axis पर लाई करेगा। देखो क्या है, ये हमारा आर्गंड प्लेन है, ठीक है, ये हमारा रियल एक्सिस है, ये हमारा इमेजिनरी एक्सिस है, और कॉम्प्लेक्स नंबर क्या हमारा Zero plus one into iota, इसी को हमने लिखा ना आयोटा। तो इसके क्रॉसपॉन्डिंग जो हमें पॉइंट मिलेगा आर्गन प्लेन पे वो क्या होगा, zero comma one, real part comma imaginary part, ठीक है। अब ये जीरो कॉमा वन पॉइंट कहाँ मिलेगा आर्गन प्लेन पे, समथिंग यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पॉइंट पी जो कि जेड कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इस पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो गया, इस पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट हो गया जीरो कॉमा वन, ठीक है। यहाँ तक आ रही है बात समझ में। अब ये बताओ कि इसका आर्गुमेंट क्या होगा, इसका आर्गुमेंट तो होगा 90 डिग्री, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। यहाँ पे जो थीटा होगा आर्गुमेंट वो हो गया पाई बाई टू। अब इसका मॉड क्या होगा, मॉड होगा वन। मॉड क्या होता है, जो पॉइंट होता है ना, जिस पॉइंट, ये पॉइंट है ना, इस यही पॉइंट रिप्रेजेंट कर रहा है ना कॉम्प्लेक्स नंबर को, तो इस पॉइंट से ओरिजिन के बीच का डिस्टेंस यही होता है ना मॉड ऑफ जेड। तो देख लो इसका कोऑर्डिनेट क्या वन, तो ओरिजिन से इस पी पॉइंट का डिस्टेंस क्या होगा वन, तो मॉड ऑफ जेड क्या मिल गया हमें, मॉड ऑफ जेड वन मिल गया। एंड थीटा जिसको हमने बोला क्या, argument of Z, argument of Z क्या मिल गया हमें पाई बाई टू, ठीक है। अगर चाहो तो इसको तुम पोलर फॉर्म में भी रख सकते हो, पोलर फॉर्म में भी रख सकते हो। पोलर फॉर्म ऑफ जेड क्या होता है पूछा नहीं है, बट चाहो तो रख सकते हो। क्या होता है, mod z cos theta plus iota sine theta, यही होता है ना। तो मॉड जेड तो वन है और थीटा क्या हमारा पाई बाई टू, तो cos pi by two plus iota sine pi by two, ये इसका पोलर फॉर्म हो गया। देख लो इसको अगर तुम सॉल्व करोगे तो कॉस पाई बाई टू ये तो जीरो आ जाएगा और साइन पाई बाई टू ये तो वन आ जाएगा। तो क्या लिखा है, ये जो पूरा स्टेटमेंट लिखा है ये तो आयोटा ही तो लिखा है, ठीक है। तो ये हो गया बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में, मतलब सेकंड पार्ट में आते हैं। इसके सेकंड पार्ट में क्या है, सेकंड पार्ट में है one upon one plus iota. तो इसको हमने क्या किया, z मान लिया। Z क्या हमारा one upon one plus iota. तो ये कोई मेथड वन टू नहीं है, बट ठीक है, ये तो डायरेक्ट हमें आसान मिल गया ना। अगर हमारा complex number positive real axis पर हो या निगेटिव रियल एक्सिस पर हो या पॉजिटिव, पॉजिटिव इमेजिनरी एक्सिस पर हो या निगेटिव इमेजिनरी एक्सिस पर हो, तो हमें कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत ही नहीं हो, तो डायरेक्ट ही उसका आर्गुमेंट ऑफ मॉड आ जाता है। मतलब with in second argument of mod तुम देख लेते हो आर्गन प्लेन पे। अब इसको हमें क्या, क्या करना है, सबसे पहले रैशनलाइज करना है, ठीक है। क्यों करेंगे, बिकॉज डिनोमिनेटर में कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो रैशनलाइज करने के लिए क्या करेंगे, इसको वन माइनस आयोटा से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, तो ये ऊपर क्या हो गया वन माइनस आयोटा, नीचे क्या लगेगा हमारा, नीचे लगेगा इसमें a square minus b square, तो a square minus iota square, तो ये हो गया वन माइनस आयोटा अपॉन ये वन का स्क्वायर तो one, iota square minus one तो क्या हो गया टू। इसको आप क्या लिख सकते हैं, one plus one upon two plus iota into minus one upon two, ऐसे लिख लिया। तो अब हमारा z जो कॉम्प्लेक्स नंबर है ये किसके फॉर्मेट में आ गया, a प्लस आयोटा बी के फॉर्मेट में आ गया। अब a का काम क्या कर रहा है वन अपॉन टू और b का काम क्या कर रहा है माइनस वन अपॉन टू। अब हमें क्या करना है, इसका मॉडुलस निकालना है और आर्गुमेंट निकालना है। तो मैं दोनों मेथड से इसको करके दिखा देता हूं। ये तो ये तो क्वाड्रेंट में लाई करेगा। ये कॉम्प्लेक्स नंबर क्या आया हमारा, one upon two plus iota into minus one upon two. इसमें रियल पार्ट क्या है, real of z complex number क्या है, one upon two. Imaginary of z complex number क्या है, एंड इमेजिनरी ऑफ z, इसका इमेजिनरी पार्ट क्या है, माइनस वन अपॉन टू। तो ये रियल पार्ट क्या हमें मिला, पॉजिटिव मिल गया, और इमेजिनरी पार्ट क्या मिला, निगेटिव मिल गया। इसका मतलब x जिसको हम रियल पार्ट बोलते हैं वो हो गया पॉजिटिव, y जिसको हम इमेजिनरी पार्ट बोलते हैं वो हो गया निगेटिव। तो अगर रियल पार्ट पॉजिटिव है, इमेजिनरी पार्ट निगेटिव है, तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा, ऑब्वियसली बात है फोर्थ क्वाड्रेंट में। अगर रियल पार्ट पॉजिटिव है और इमेजिनरी पार्ट निगेटिव है तो समथिंग यहाँ पे लाई कर रहा होगा ये कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। ये कॉम्प्लेक्स नंबर पी बोलते हैं, तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, one upon two, one upon two comma minus one upon two, ठीक है। अगर इस कॉम्प्लेक्स नंबर, इस पॉइंट को अगर मैंने ओरिजिन से ज्वाइन कर दिया तो ये जो डिस्टेंस हो गया ना ओपी, यही ओपी तो हमारा मॉड ऑफ जेड होता है, मॉड ऑफ जेड हो गया। और एंगल क्या लेंगे, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज में, सॉरी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो हमारा थीटा एंगल होगा यही होगा हमारा क्या, आर्गुमेंट ऑफ जेड। क्यों होगा, क्लॉकवाइज में क्यों लिया, बिकॉज जो कॉम्प्लेक्स नंबर है ये किस क्वाड्रेंट में है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। यहां तक आ रही है बात समझ में, ठीक है। तो अब शुरू हो जाते हैं हम लोग। पहले क्या करते हैं, पहले मानते हैं जो फर्स्ट मेथड मैंने बताया उसमें क्या बोलते हैं कि let alpha be the acute angle. Alpha हमारा क्या है, एक्यूट एंगल है। Then we have tan of alpha, क्या बोलते हैं हम लोग, tan of alpha is mod of imaginary z upon real z. Imaginary z क्या है बताओ, इमेजिनरी z है minus one upon two, real z क्या है वन अपॉन टू। ये दोनों कैंसिल होके क्या होगा, mod of minus one, minus one का मॉड क्या होगा वन, वन को क्या लिख सकते हैं टेन फोर्टी फाइव डिग्री, तो means tan pi by four. अब देखो ये टेन अल्फा और ये टेन पाई बाई फोर, तो अल्फा में क्या मिल गया पाई बाई फोर, ठीक है। उसके बाद क्या लिखेंगे, since z lies in fourth quadrant, fourth quadrant में लाई कर रहा है, देन आर्गुमेंट ऑफ z क्या होगा, ये तो ऑलरेडी पता है माइनस अल्फा होता है। अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉम्प्लेक्स नंबर है तो उसका आर्गुमेंट क्या होगा, माइनस अल्फा। तो आर्गुमेंट ऑफ z जो कि थीटा है वो क्या होगा, माइनस अल्फा, और अल्फा हमने क्या निकाला पाई बाई फोर, तो माइनस पाई बाई फोर हो गया, ठीक है। मॉड z तो ऑलरेडी पता है मॉड z क्या, चलो मॉड z निकाल लेते हैं। Root under real square, real of z का whole square plus imaginary of z का होल स्क्वायर, यही होगा ना। तो रियल z क्या हमारा वन अपॉन टू का whole square plus one minus one upon two का होल स्क्वायर, तो ये क्या होगा one upon four plus one upon four quarter plus quarter half होता है, क्या होगा वन अपॉन टू का स्क्वायर रूट, तो क्या हो गया वन बाई रूट टू। ठीक है, क्वेश्चन में क्या बोला है, find the modulus and argument. ठीक है, तो एक तो आंसर ये हो गया हमारा, ये तो मॉडुलस हो गया, दूसरा आंसर ये हो गया हमारा। ठीक है, ये हमारा आर्गुमेंट हो गया, ये हमारा मॉडुलस हो गया। ठीक है, अब अगर इस कॉम्प्लेक्स नंबर को तुम चाहो तो अगर पोलर फॉर्म में रखना चाहते हो, क्योंकि हमने मॉडुलस निकाल लिया, आर्गुमेंट निकाल लिया, तो उसको हम पोलर फॉर्म में भी रख सकते हैं। ये क्वेश्चन में पूछा नहीं है, बट अगर पोलर फॉर्म में रखना चाहते हो तो क्या करेंगे, पोलर फॉर्म ऑफ जेड क्या होगा, पोलर फॉर्म जेड का क्या होता है, mod z cos theta plus iota sine theta. Mod z क्या है, वन बाई रूट टू, और थीटा क्या हमारा माइनस पाई बाई फोर, ठीक है, प्लस आयोटा साइन रखा, यहाँ क्या डाला माइनस पाई बाई फोर। ठीक है, ये भी हो गया हमारा पोलर फॉर्म। अगर थोड़ा सिंप्लीफाई करना चाहते हो तो वन बाई रूट टू, और कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, तो थीटा का काम क्या कर रहा है पाई बाई फोर, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं cos of pi by four, and sine of minus theta क्या होता है माइनस साइन थीटा, तो ये माइनस बाहर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा minus iota sine pi by four. ठीक है, ऐसे भी पोलर फॉर्म रख सकते हो, ऐसे भी, ये पूछा नहीं है, सॉल्यूशन का पार्ट नहीं है। ठीक है, ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया और सेकंड पार्ट हो गया। अच्छा, इसका मेथड टू जो एनसीईआरटी वाला मेथड है उसको भी मैं करके दिखा दे रहा हूँ, इसलिए कि बहुत बच्चे हैं ना एनसीईआरटी के मेथड से करते हैं, तो वो भी देख लो। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं एनसीईआरटी में, हमारा z क्या दे रखा है, z हमारा दे रखा है one plus one upon one plus iota. ठीक है, इसको हमने रैशनलाइज किया तो रैशनलाइज करके हमें क्या मिल गया, यहाँ पे इसको हमने रैशनलाइज किया तो one by two plus iota into minus one by two, ये हमें मिल गया z कॉम्प्लेक्स नंबर। ठीक है, इसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि ऐसे लिखते हैं, यहाँ पे रियल ऑफ z क्या हो गया वन अपॉन टू जो कि पॉजिटिव है, एंड इमेजिनरी ऑफ z क्या हो गया माइनस वन अपॉन टू जो कि निगेटिव है। ठीक है, इसका क्या मतलब हो गया कि x is positive and y is negative, तो x positive y negative, this implies that z lies in fourth quadrant. Z किस में लाई करेगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में। उसके बाद एनसीईआरटी क्या बोलता है कि रियल z को क्या लिखो r cos theta and imaginary z को क्या लिखो r sin theta.
आर क्या हमारा मॉड ऑफ जेड, ठीक है। तो रियल जेड किसके इक्वल है, वन अपॉन टू, तो वन अपॉन टू को हमने क्या लिखा, आर कॉस थीटा, ठीक है। और इमेजिनरी जेड क्या हमारा माइनस वन अपॉन टू, इसको हमने लिखा आर साइन थीटा। इसको हमने फर्स्ट इक्वेशन मान लिया, इसको हमने सेकेंड इक्वेशन मान लिया। फिर हमने क्या बोला, from one square plus two square, तो दोनों को स्क्वायर करके ऐड कर दिया। तो वन बाई टू का स्क्वायर क्या होगा, one by two square, left hand side को स्क्वायर करके ऐड करेंगे, फिर राइट हैंड साइड को स्क्वायर करके ऐड करेंगे, तो माइनस वन बाई टू का स्क्वायर। अब राइट हैंड साइड को स्क्वायर करके ऐड करते तो R square cos square theta plus R square sine square theta. Right hand side में आर स्क्वायर कॉमन ले लिया तो क्या मिल गया हमें, cos square theta plus sine square theta. Cos square theta plus sine square theta क्या होता है, वन, तो ये हो गया आर स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद हम लोग, हमें क्या मिल गया, R square is equals to one by two का whole square plus of minus one by two का होल स्क्वायर। ये क्या हो गया, one by four plus one by four, ये हो गया वन बाई टू। तो यहाँ से हमें क्या मिला, R square is equals to one by two. R हमारा क्या, mod of Z, mod of Z क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो यहाँ से आर की वैल्यू क्या लेंगे, one upon root two, minus one upon root two नहीं लेंगे, ठीक है, वन अपॉन रूट टू लेंगे। तो मतलब मॉड जेड हमें क्या मिल गया, वन अपॉन रूट टू, ठीक है। अब ये जो आर का वैल्यू हमें मिला ना वन अपॉन रूट टू, इस आर के वैल्यू को कहाँ डालेंगे, इक्वेशन वन और टू में, जैसे यहाँ पे डालेंगे वन अपॉन रूट टू, ठीक है। तो अब इसको हम ऐसे लिखेंगे, from equation one and two. Equation one में देखो क्या है, one upon two is equal to R cos theta, तो क्या लिखेंगे वन अपॉन टू, आर का वैल्यू क्या है वन अपॉन रूट टू, उसके बाद क्या लिखेंगे कॉस थीटा, एक तो ये हो गया, and minus one upon two R sine theta, R की जगह क्या लिखेंगे one upon root two sine theta, ठीक है। तो यहां से हमें कॉस थीटा क्या मिलेगा, कॉस थीटा में मिलेगा रूट टू बाई टू, ठीक है। देख लो रूट टू कहां चला जाएगा न्यूमरेटर में, एंड साइन थीटा क्या मिलेगा हमें minus root two by two, ठीक है। तो यहां से हमने क्या किया कि कॉस थीटा रूट टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया, तो root two by two into root two by two, sorry root two by root two, और यहाँ पे जो साइन थीटा है, है ना हमारा minus root two upon two, इसको भी रूट टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया, ठीक है, तो यहाँ से हमें कॉस थीटा क्या मिल गया, देखो ये root two into root two क्या बन गया टू, और ये टू के साथ कैंसिल हो गया तो मिल गया one by root two. And sine theta क्या मिल गया, ये रूट टू और रूट टू क्या बन गया टू, और इस टू के साथ कैंसिल हो गया तो क्या मिल गया minus one upon root two. अब फिर क्या करना है कि हमें पता है कि जो हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर है वो क्या है, फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो हमें एक ऐसा एंगल खोजना है, पहले एक ऐसा एंगल खोजना है, फोर्थ क्वाड्रेंट में एंगल ले जाना है, मतलब इस थीटा को एक ऐसा एंगल खोजना है फोर्थ क्वाड्रेंट में जिस पर कॉस थीटा का वैल्यू क्या हो जाए वन अपॉन रूट टू और साइन थीटा का वैल्यू क्या हो जाए minus one upon root two. पहले बात को ध्यान से समझो, हमें पता है कि कॉम्प्लेक्स नंबर फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है, कैसे पता है, ये रियल के इमेजिनरी और, अ, रियल के इमेजिनरी साइन से और, अ, ये कॉम्प्लेक्स नंबर के रियल पार्ट्स और इमेजिनरी पार्ट्स। हमें पता है कि कॉम्प्लेक्स नंबर हमारा किस क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में। अब हमें एक ऐसा थीटा चाहिए जिस थीटा, और वो थीटा क्या होना चाहिए फोर्थ क्वाड्रेंट में, जिस थीटा पर कॉस थीटा का value one upon root two हो जाए और साइन थीटा का value minus one upon root two हो जाए। तो देख लो बहुत सिंपल है, देख लो क्या करेंगे। पहले कॉस थीटा क्या दे रखा है वन अपॉन रूट टू दे रखा है ना। अब पहले तुम ऐसा थीटा खोजो जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में, वन अपॉन रूट टू क्या है कॉस पाई बाई फोर, देखो इसको हम लिख सकते हैं कॉस पाई बाई फोर। अब हमें क्या करना है, इस एंगल को क्या करना है फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंचाना है। कॉस के आर्गुमेंट को क्या करना है फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंचाना है। बट इस बात का ध्यान रखना है कि हमारा कॉस फंक्शन मतलब one upon root two change ना हो। तो हमें पता है ना कि cos two pi minus theta क्या होता है, cos two pi minus theta, cos of two pi minus theta क्या होता है कॉस थीटा, और sine of two pi minus theta क्या होता है। अब ये ट्रिग्नोमेट्री से अगर नहीं आता है तो जाके ट्रिग्नोमेट्री वाला प्लेलिस्ट देखो। साइन थीटा कैसे, ये मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि अगर लिखा ना टू पाई माइनस थीटा तो इसको हम क्या लिख सकते हैं कॉस टू पाई क्या हमारा पाई बाई टू का इवन मल्टीपल है। कैसे, बिकॉज तुम टू पाई को क्या लिख सकते हो four into pi by two minus theta कर सकते हो। अब जब भी पाई बाई टू का इवन मल्टीपल होता है तो फंक्शन चेंज नहीं होता है। और ये जो हमारा एंगल है टू पाई माइनस थीटा ये किस क्वाड्रेंट में है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है तो ये क्या हो जाएगा सीधे कॉस थीटा। सेम लाइन पे अच्छा sine two pi minus theta minus sine theta होता है, ठीक है। अब तुम ऐसे देखो sine of two pi minus theta अगर हमने लिखना है टू पाई माइनस थीटा, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ sine four into pi by two minus theta.
देख लो ये पाई बाई टू का इवन मल्टीपल है तो साइन तो साइन में ही रहेगा, बट ये किस क्वाड्रेंट में एंगल है, टू पाई से अगर तुम थीटा सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुँच जाएगा। फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, निगेटिव होता है, ठीक है। पाई बाई टू का इवन मल्टीपल है तो साइन फंक्शन चेंज नहीं होगा, बट ये जो एंगल है ना फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन निगेटिव होता है तो क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा, ठीक है। ये सब तो ऑलरेडी ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा रखा मैंने। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉस ऑफ ऐसे लिख सकता हूँ two pi minus theta minus pi by four, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आ गया फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो ये क्या हो गया, cos of eight pi minus pi, cos क्या हो गया सेवन पाई बाई फोर। अब ये जो सेवन पाई बाई फोर है ना, एक कौन सा एंगल है, फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल है, जिस पर कॉस थीटा का वैल्यू वन अपॉन रूट टू है। ये बात आ गई समझ में। अब आ जाओ साइन पे, साइन थीटा क्या दे रखा है, minus one upon root two. एक मिनट के लिए माइनस को भी भूल जाओ, वन अपॉन रूट टू देखो, ठीक है। अब हमें एक ऐसा एंगल खोजना है फर्स्ट क्वाड्रेंट में जिस पर साइन फंक्शन का value one upon root two हो जाए, तो कौन सा है, वो है पाई बाई फोर। तो इसको मैं लिख सकता हूँ minus sine pi by four, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अब हमें क्या करना है कि साइन के आर्गुमेंट को कहाँ पहुंचाना है, साइन के आर्गुमेंट को हमें पहुंचाना है फोर्थ क्वाड्रेंट में। फॉर्मूला क्या यूज करेंगे, sine two pi minus pi by four, ऐसे लिख लेंगे। देख लो sine two pi minus theta minus sine theta, तो यही सेम चीज है, मतलब फंक्शन का वैल्यू भी चेंज नहीं हुआ। तो ये क्या हो गया, sine seven pi by four, मतलब कि सेवन पाई बाई फोर एक ऐसा एंगल है फोर्थ क्वाड्रेंट में जिस पर साइन फंक्शन का value minus one upon root two है और कॉस फंक्शन का value one upon root two है। यहां तक तो आगे बात समझ में। अब देखो आगे, अब क्या है, अब हमारे पास जो एंगल मिला ना बच्चों, इसको थोड़ा ध्यान से देखो। हमारे पास जो एंगल मिला उसको हमने मेजर कैसे किया है, मेजर किया पॉजिटिव एक्स एक्सिस से, ऐसे मेजर किया है। ये एंगल आया हमारा, जो थीटा आया ना अभी हमारा, या फिर थीटा जो आया है, जो एंगल आया वो सेवन पाई बाई फोर, वो ये एंगल आया, ठीक है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज ये जो एंगल मिला है ना हमें सेवन पाई बाई फोर, वो ये एंगल आया, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए, हमें तो पता है फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो हमें कैसे मूव करना है, क्लॉकवाइज मूव करना है, तो हम तो ऐसे मूव करेंगे, ठीक है। अब सेवन पाई बाई फोर इसको एंगल निकालने के लिए तुम क्या कर सकते हो, तुम ऐसे देखो, सेवन पाई बाई फोर को तुम क्या लिख सकते हो, यहां से यहां तक का एंगल, तुम एक काम करो 180 हटा दो, सेवन पाई बाई फोर में से पहले तुम 180 हटा दो, सेवन पाई बाई फोर में से माइनस पाई कर दो, तो क्या आ जाएगा ये थ्री पाई बाई फोर।
हमें तो बस इस एंगल को चाहिए, या फिर तुम ऐसे भी कर सकते हो कि पूरे टू पाई में से, चलो टू पाई में से क्या करो कि इस एंगल को हटा दो, सेवन पाई बाई फोर को एंगल को हटा दो। चलो दोनों करके दिखा रहा हूं। पहले मैंने क्या किया कि सेवन पाई बाई फोर में से मैंने पाई हटा दिया, तो क्या हो गया थ्री पाई बाई फोर। तो ये एंगल क्या हो गया, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक थ्री पाई बाई फोर हो गया ये एंगल, ठीक है। तो ये एंगल क्या होगा, pi minus three pi by four. But हम लोग किस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, हम लोग मूव कर रहे हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो एक माइनस भी लग जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस तो यहां पे आ गया। अब देखो four pi minus three pi, pi by four. अब ये आ गया हमारा आर्गुमेंट ऑफ जेड आ गया, देख लो ये आर्गुमेंट ऑफ जेड आ गया। एक तो ऐसे कर सकते हो, दूसरा क्या रास्ता है कि हम लोग टू पाई में से, टू पाई में से सेवन पाई बाई फोर को सब्ट्रैक्ट कर दें, ठीक है। ये पूरा एंगल है ना टू पाई, इसमें से क्या करें कि इस टू पाई में से सेवन पाई बाई फोर इसको सब्ट्रैक्ट कर दे तो ये एंगल आ जाएगा, ठीक है। यह यहां से यहां तक हमारा ये टू पाई एंगल है, उसमें से अगर सेवन पाई बाई फोर को सब्ट्रैक्ट करें तो ये वाला एंगल आ जाएगा। सेवन पाई बाई फोर ये एंगल है, ठीक है, और टू पाई हमारा क्या है, यहां से लेके कंप्लीट यहां तक। तो टू पाई में से सेवन पाई बाई फोर को सब्ट्रैक्ट किया तो ये एंगल आ गया। बट हम लोग किस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, हम लोग क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो एक माइनस लगा दिया, तो ये क्या हो जाएगा माइनस, ये क्या हो जाएगा eight pi minus seven pi, तो ये भी आ गया माइनस पाई बाई फोर। ये हमारा आर्गुमेंट ऑफ जेड हो गया। ऐसे भी निकाल सकते हो आर्गुमेंट ऑफ जेड। जैसे अगर मान लो कि ये टोटल यहां से यहां तक मान लो कि ये, ये एंगल, ये जो एंगल थीटा है ये हमारा 330 डिग्री है, ठीक है, और हमें ये एंगल चाहिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो हम कैसे निकालेंगे? इस एंगल को हमने अल्फा बोल दिया, हमें अल्फा एंगल चाहिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और यहां से यहां तक ये जो थीटा ये 360 डिग्री है, तो मैं क्या करूंगा, मैं करूंगा कि पहले 360 में से माइनस थ्री थर्टी हटा दूंगा, ठीक है, बट घूम रहे किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज में, तो एक माइनस लगा दूंगा। तो ये क्या आ गया, 360 माइनस थ्री थर्टी, थर्टी, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी डिग्री। ऐसे ही करेंगे ना, तो वही काम यहाँ पे किया, तो ये हमें आर्गुमेंट मिल गया, और उसके बाद मॉड ऑफ जेड भी हमें मिल गया one by root two. Mod of Z यहाँ पे हमें क्या मिला, mod of Z one by root two, argument of Z क्या मिला, माइनस पाई बाई फोर, ठीक है। तो अब पोलर फॉर्म क्या हो जाएगा, बस एक यही हमारा आंसर हो गया, एक तो ये आंसर हो गया, दूसरा आंसर कहाँ हो गया, ये हमारा हमने जो निकाला है ना, ये एक ही आंसर हो गया। बिकॉज इस क्वेश्चन में क्या बोला है, सिर्फ मॉडुलस और आर्गुमेंट पूछा है और कुछ नहीं पूछा है। तो आर्गुमेंट भी निकाल लिया, मॉड भी निकाल लिया, पोलर फॉर्म में बस ऐसे ही लिख रहा हूं। पोलर फॉर्म क्या होगा जेड का, पोलर फॉर्म जेड का होगा मॉड ऑफ जेड, ब्रैकेट में क्या लिखते हैं, cos theta plus iota sine theta.
मॉड ऑफ जेड क्या हमारा वन बाई रूट टू, उसके बाद क्या लिखेंगे कॉस थीटा की जगह क्या डालेंगे minus pi by four plus iota sine, यहाँ पे क्या डालेंगे थीटा की जगह माइनस पाई बाई फोर, ऐसे डाला। एक तो पोलर फॉर्म ये भी हो गया। अब इसमें चाहो तो तुम one by root two, cos of minus theta क्या होता है कॉस थीटा, तो इसको हमने लिख लिया cos theta, sorry cos pi by four. Sine of minus theta क्या होता है माइनस साइन थीटा, तो माइनस यहाँ आ गया, ये क्या हो गया साइन पाई बाई फोर। ऐसे भी रख सकते हो पोलर फॉर्म में, ये पूछा नहीं है, ये तो मैंने ऐसे लिखा है, पूछा नहीं है। ठीक है बच्चों, हमारा क्या हो गया, ये कंप्लीट हो गया हमारा एग्जाम्पल नंबर थर्टीन, एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व किया हमने, एग्जाम्पल नंबर थर्टीन किया। नेक्स्ट video में फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन ये तीन क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद मिसलेनियस एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। ठीक है, आई होप समझ में आ रहा होगा अभी तक।